ग्रीटिंग्स दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अंकुष गर्ग है, मैं स्पाइन स्पेशलिस्ट हूँ, मनिपाल होस्पिटल, पालन वियार गुर्गाओं में, मैं आज आपके सामने बैक पेन यानि कमर दर्द के बारे में कुछ बाते करना चाहता हूँ, एक स्टडी के अनुसार, 90% से ज़्यादा पॉपलेशन को जीवन में कम सकम एक बार बैक पेन ज़रूर परिशान करता है। तो इसका सीधा मतलब यह है कि बहुत बड़ी पॉपलेशन को कभी न कभी बैक पेन के लिए कोई इलाज, फिजियो तरेपी, ट्रीटमेंट या फिर स्पेशलिस से मिलना पड़ता है। बैक पेन के चार मुख्य कारण होते हैं। पहला कारण कोई मास पेशी या लिगामेंट्स में खिचाव, चोट या सूजन। दूसरा डिस्क और उससे संबंदित बीमारियां जैसे डिस्क प्रलैप्स या फिर डिस्क प्रलैप्स की वैस जैसे नसों का दब जाना। तीसरा कारण होता है आर्थ्राइटिस जो जैसे की घुटने और कूले की हड़ियों में जोड़ों में आर्थ्राइटिस होते हैं। ऐसे आर्थ्राइटिस कमर के जोड़ों में भी हो सकती है। और चौथा मुख्य कारण है ऑस्ट्योपोरोसिस यानि की हड्डियों में कमजोरी जो आज की यंग पॉपलेशन में जो पहला कारण और दूसरा कारण जो की मास पेशियों की इंजूरी, सूजन और लिगामेट्स की चोट मुख्य कारण होती है जिसकी मुख्य वज़ा है लगाता लंबे समय तक बैठना, exercise की कमी और dietary deficiency जो की vitamins and minerals, body and muscles, bones को तंदूर्स रखने के लिए जरूरी है उनकी कमी और repeated stress बार बार जुक्के काम करना, लगातार बैठना और प्राक पोस्चर में बैठना ये इसके मुख्य कारण होते हैं तूसरा नंबर पर आता है डिस्क इंजूरी जिसकी वज़े से कमर दर्द और डिस्क ब दबाती है जिससे पैरमदर जिसको सामाने बासा में शायटी का भी कहते हैं उसकी संभावना बढ़ जाती है उस तरह की situation में कई बार मरीज को चलने में उठने बैठने में दिक्कत आती है और ज़्यादा तर इस तरह की विमारियों में फिजियो त्रेपी, एक्सेसाइज, दवाईयों से 80% से यादा लोगों में उससे आराम आ जाता है लेकिन जब नस पे बहुत ज़्यादा दवाव हो या उसकी वज़े से पैर में कमजोरी पेशाप करने में या मुशन पास करने में दिक्कत होती है तब ये एक तरह की अमर्जिंसी भी बन जाती है और उसके ल स्पाइन के होने की वज़े से कमर के मुवमेंट्स आगे जुकने बैठने इन सब में बड़ी दिक्कत आती है उसको रोकने का तरीका है जैसे कि कहा जाता प्रिवेंशन इस तब बैस्ट के और प्रिवेंशन के तरीके होते हैं रेगुलर एक्सराइज जिससे कि आर्थाइ इसको ठीक किया सकता है लेकिन सबसे मुखे बात यह होती है एक बार दर्द में सुधार आने के बाद बेशक्क वो प्रिवेंशन की वज़े से हो डिस्क की दिकत की वभी सो या अर्थाइडिस अपनी exercise का सरते जो physiotherapist की मदद से आपने सीखी हैं उन्हें कभी ना छोड़ें अगर आप उन्हें नहीं छोड़ेंगे आप बार-बार दर्द से पीडित नहीं होंगे चौथे पर मैंने मेंशन किया osteoporosis osteoporosis usually older age में होने वाली बिमारी है और महिला इससे ज़्यादा प्रभावित होती है तो उसको रोकने के लिए healthy lifestyle, regular exercise, calcium, vitamin D का सेवन ये बड़ा important है सबसे ज़्यादा important है active lifestyle जो मैंने अभी mention भी किया उसको करने से desk, bones, muscles, tendon सबकी health बनी रहती है आशा है आप इन सब भी चीजों को follow करेंगे, धन्यवाद